Hello friends, welcome to youth pharmacy. आप सभी का यूथ PHARMACY यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, अपने पिछले वीडियो में अपन ने डिस्कस किया था डायबिटीज़ के बारे में। डायबिटीज़ क्या होती है, क्या इसके रीज़न है, कौन-कौन से टाइप है, कौन-कौन सी मेडिसिन इसके ट्रीटमेंट में यूज़ की जाती है। तो वहाँ हमने डिस्कस की थी बहुत सारी डायबिटीज़ की मेडिसिन। तो उसी का आज हम पार्ट सेकंड लेके आए हैं और इसमें भी डिस्कस करेंगे डायबिटीज़ की मेडिसिन के बारे में, कौन-कौन सी मेडिसिन इसके ट्रीटमेंट में यूज़ की जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं अपनी फर्स्ट मेडिसिन की। तो सबसे पहले मेडिसिन जो अपन बात करेंगे उसका जेनरिक नेम या जो उसका सोल्ट है वो है वोग्लिबोस। ठीक है, तो वोग्लिबोस जो इसका जेनरिक नेम है, पर मार्केट में ये काफ़ी सारे ब्रांड नेम, अलग-अलग ब्रांड नेम से अवेलेबल है। <clears throat> ब्रांड नेम अपन बात करेंगे, जैसे कि वीडियो में आपको दिख रहा है वोलिबो है, volix है एंड वोबोस, साथ ही वोगली है। काफ़ी सारे मार्केट में इसके ब्रांड आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आपको दिख रहा है वोगली मैक है, voglinorm, एडवोग है एंड पीपीजी। ये बहुत सारी जो टेबलेट्स है मार्केट में आपको इजीली अवेलेबल हो जाती है। बात करेंगे इसकी स्ट्रेंथ की, तो 0.2 M G and 0.3 M G में ये मिल जाता है। जैसे कि आपको किसी भी ड्रग का आप अगर उसका ब्रांड नेम देखोगे तो voglimac 0.3 एंड voglinorm 0.3 है, एडवोग हो गया, पीपीजी 0.3। तो ये इसकी स्ट्रेंथ है, मतलब इसमें 0.3 एम जी में वोग्लिबोस प्रेजेंट है, किसी में 0.2 एम जी में रहेगा। तो इस तरह से इसका नॉमिनेशन किया जाता है। और साथ ही साथ ये टेबलेट कॉम्बिनेशन में भी दी जाती है। कॉम्बिनेशन में जैसे कि वोगली एम हो गया, तो वोगली एम में वोग्लिबोस भी है, साथ में मेटफॉर्मिन भी है, जिससे कि <clears throat> शुगर जो किसी पेशेंट की वो कंट्रोल की जा सके, कंट्रोल की जा सके। साथ ही है volix m हो गया, और इसमें भी वोग्लिबोस एंड मेटफॉर्मिन प्रेजेंट रहता है। ठीक है, तो ये थी अपनी पहली मेडिसिन वोग्लिबोस। बात करेंगे नेक्स्ट मेडिसिन की, तो नेक्स्ट मेडिसिन का जेनरिक नेम है विल्डाग्लिप्टिन। अब विल्डाग्लिप्टिन इसका जेनरिक नेम है, पर मार्केट में ये अलग-अलग ब्रांड नेम से आपको इजीली मिल जाती है। जैसा कि galvus है, zomelis है, jalra है एंड vysov है। इन नामों से ये आपको मार्केट में मिल जाती है। पर मेनली इसका जो कंपोजिशन है वो क्या है, विल्डाग्लिप्टिन। बात करेंगे इसकी स्ट्रेंथ की, तो इसकी स्ट्रेंथ रहती है 50 एम जी। 50 एम जी की स्ट्रेंथ में आपको मिल जाती है। बात करेंगे इसके कॉम्बिनेशन की, तो कॉम्बिनेशन में ये मिलती है अपने को galvus met है, jalra m है, zomelis met है एंड vysov एम है। तो कॉम्बिनेशन में विल्डाग्लिप्टिन एंड मेटफॉर्मिन का कॉम्बिनेशन अपने को देखने को मिलेगा। विल्डाग्लिप्टिन वही रहेगा 50 एम जी और मेटफॉर्मिन 500 एम जी की स्ट्रेंथ में मिल जाता है।
चलिए बात करते हैं यानी कि शुगर की नेक्स्ट मेडिसिन की। तो नेक्स्ट मेडिसिन जो है उसका जेनरिक नेम या जो उसका साल्ट है उसका नाम है सिटाग्लिप्टिन। सिटाग्लिप्टिन जो है वो भी आपको मार्केट में काफ़ी सारे ब्रांड नेम से मिल जाता है। जैसे कि दिख रहा है आपको Januvia है, istavel है, सिप्टिन है। इन नामों से आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर अगर आप ये टेबलेट परचेज़ करते हो तो आपको मिल जाता है। तो इसके अलावा ये कॉम्बिनेशन में अपने को मिल जाती है। कॉम्बिनेशन की बात करें तो जानुमेट है, इस्टामेट है, ये टेबलेट जो है इसका कॉम्बिनेशन रहता है सिटाग्लिप्टिन एंड मेटफॉर्मिन का। सिटाग्लिप्टिन 50 एम जी की स्ट्रेंथ में रहेगा और मेटफॉर्मिन 500 एम जी की स्ट्रेंथ में रहेगा। बात करेंगे नेक्स्ट मेडिसिन की, तो नेक्स्ट मेडिसिन है एम्पीग्लोफ्लोजिन। तो <clears throat> ये भी शुगर को काफ़ी हद तक कंट्रोल में रखती है। अब इसके ब्रांड नेम की बात करते हैं, कौन कौन से ब्रांड नेम से ये मार्केट में मिलता है। तो जार्डियंस एंड गिबुटलियो के नाम से ये मार्केट में अवेलेबल रहती है। स्ट्रेंथ की बात करें तो <clears throat> हंड्रेड सॉरी टेन एम जी और ट्वेंटी फाइव एम जी की स्ट्रेंथ में अपने को ये मार्केट में मिल जाती है। और वैसे शुगर की जो भी मेडिसिन है, डायबिटीज़ की जितनी मेडिसिन है वो हर मेडिकल स्टोर पर इजीली अवेलेबल रहती है। बात करेंगे इसके कंपोजिशन की, कौन-कौन से मतलब कॉम्बिनेशन में ये दी जाती है। तो मेटफॉर्मिन एंड एम्पेग्लिफ्लोजिन के कॉम्बिनेशन में ये अपने को मिल जाती है। तो ये थी दोस्तों डायबिटीज़ की मेडिसिन्स, और इसी का फर्स्ट पार्ट भी आप ज़रूर देखें क्योंकि हमने दोनों पार्ट्स में डायबिटीज़ की लगभग सभी मेडिसिन को कवर करने की कोशिश की है। तो फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट की जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप डायरेक्ट वीडियो दे सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। धन्यवाद दोस्तों।